शुरुआती दौर में मेरा बहुत समय रेलवे स्टेशन पे और ट्रैक्स के ऊपर गुजरा, ये समझने के लिए कि इंसिडेंट एक्चुअली हुआ कैसे होगा। और फिर हम लोगों ने रिकंस्ट्रक्ट भी किया सीन ऑफ क्राइम को, काफ़ी एक्सरसाइजेस की एफएसएल को मिला के। तो शुरू में ही फर्स्ट वीक में ही एक बहुत सीनियर पत्रकार हैं, उन्होंने शायद वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को कांटेक्ट किया होगा, तो उन्होंने मेरे को पूछा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने कि ये मिलना चाहते हैं आपसे। तो मैंने कहा मैं अभी यहाँ पे तो नहीं मिलूँगा किसी से, मैं ट्रैक पे हूँ, इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, वो बाद में कभी मिल लेंगे। तो दिन में करीब दो एक बजे के आसपास खाने का टाइम होता है, मैं विश्राम गृह बोलते हैं सर्किट हाउस को, वहाँ गया था, अपना रूम में बैठ के खाने की तैयारी कर रहा था। और खाना आता उससे पहले मैं बाहर, जो कमरे के बाहर एक बालकनी होती है उसमें था, जस्ट वेटिंग कि खाना आएगा तो खाऊंगा मैं। तो इतने में वो पत्रकार महोदय घुस गए विद कैमरा। तो मैंने मना किया कि यह कैमरा तो आप ऑन नहीं कर सकते। बट उन्होंने फिर बोला, पूछा मुझसे कि आपको क्या लगता है, बट नॉट ऑन कैमरा, ऐसे ही कैजुअल कॉन्वर्सेशन में, कि ये क्या कॉन्स्पिरेसी का केस है या एक्सीडेंटल फायर का केस। तो मैंने जवाब ये दिया था कि देखिए, मैं अभी दो दिन भी नहीं हुए ज्वाइन किए हुए, मैं चीज़ें देख रहा हूँ, अभी इस सवाल का जवाब नहीं दे सकता हूँ कि कॉन्स्पिरेसी थी या नहीं थी। तो थोड़ी देर बात करके वो निकल लिए। अच्छा, उस समय ये टीवी वगैरह नहीं था कमरे में, तो मुझे आइडिया भी नहीं था। अगले दिन आ, मेरे पास गांधीनगर से काफ़ी फ्रेंटिक कॉल्स आए कि भाई आपने ये कैसे बोल दिया कि इसमें कॉन्स्पिरेसी नहीं है। मैंने कहा ये तो मैंने बोला ही नहीं है। बोले हुआ क्या था? तो मैंने नरेश बताया अपने एडिशनल डीजी साहब को, और जो अधिकारी थे पूछ रहे थे कि इस तरह से सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स था। तो फिर मुझे गांधीनगर जाना पड़ा, वहाँ बुलाया गया, वहाँ मैंने बताया कि एक्चुअली क्या हुआ था। तो फिर उन पत्रकार महोदय को जो उन्होंने टीवी पे चला दिया था, तो उस पर लिखित अपॉलोजी देनी पड़ी। वो चलाया भी अगले दिन, दो दिन चला कि गलत बयान हो गया। लेकिन उस तरह से प्रेशर बिल्डअप होता है कि आप एकदम से पूरे सुर्खियों में आ जाएं कि डीआईजी सीआईडी क्राइम राकेश अस्थाना का बयान कि इसमें कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं है। आप खुद सोचिए, अगर आप वहाँ इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हैं तो इस तरह का प्रेशर आपको तो हिला देगा। लेकिन वो चीज़ नहीं थी तो हम लोग ने उसका सामना किया। तो इस तरह के प्रेशर्स बनते थे। कुछ एनजीओज एक्टिव थी, उनका ये कहना था कि ये एक्सीडेंटल फायर है और पुलिस इसको कॉन्स्पिरेसी में कन्वर्ट कर रही है, लोगों को हैरस किया जा रहा है। तो ये प्रेशर शुरू से लेकर आखिर तक बना रहा।
कौन से थे बड़े एनजीओ वाले जो कि इस तरह का प्रेशर एग्जर्ट करने की कोशिश कर रहे थे उस समय?
इस नाम मुझे याद नहीं है, बट तीस्ता सेटलवाड़ थी, वो एनजीओ को लीड करती थे। उन्होंने उन, उन्होंने ही उनके तरफ से, उनकी एनजीओ की तरफ से प्रेस में और जो भी सिविल लिबर्टीज़ के जो लोग वो थे, आ, उनके तरफ से काफ़ी बयान आते थे कि ये इन्वेस्टिगेशन ठीक नहीं है। अब ठीक है, वो किसी का आप ओपिनियन को नहीं चैलेंज कर सकते या रोक नहीं सकते हैं, लेकिन वो एक mental pressure definitely investigating officers पे और हम लोगों पे रहता था कि हमें इस आ, काम को ठीक से करना है। मैं तो ये कहूँगा कि प्रेशर की वजह से हम लोगों ने अपना फोकस चेंज नहीं किया और ये ज़रूर रखा कि ये केस इम्पार्शली इन्वेस्टिगेट हो और केवल अच्छे से इन्वेस्टिगेट नहीं हो बल्कि कोर्ट की जो स्क्रूटनी है उसके सामने खरा उतरे।